आखिरी और में लकनो सुपर जैन्स ने किया कमाल राजस्तान रोल्स को जित के लिए चाये थे 19 रन लेकिन फिर कमाल की गिनबाजी की आवेस खान ने नमस्कार दोस्तू स्वागेता आपका एक बार फिर हमारे चैनल में आईपिल 2023 का आज एक और बहेदी रोमांचक मुकाबला खेला गया चांपर आखिरी और में राजस्तान रोल्स को जीत के लिए चाये थे 19 रन लेकिन फिर आवेस खान की गातक गिनबाजी के सामने राजस्तान रोल्स के बलेबाज टेर हो गए तो दोस्तो इस वेड़ो में हम आपको आओ इस रोमांचक मुकाबले का पूरा हाइलाइट बताएंगे लेकिन उससे पहले आप भी इस मुकाबले को देखकर खुसे तो इस वेड़ो को लाइक की जरूर कर दें और साथी साथ अब ये तक आपने हमारे इस चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो चैनल को सबस्क्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाले तो चले दोस्तो जानतें इस रोमांचक मुकाबले का पूरा हाईलाइट शुराथ से ही तो सबसे पहले बात करते हैं आज के मुकाबले की टॉस की तो दुस्तो आज के मुकाबले में सिखा उचाला संजू सेमसन ने और गिरा भी उनी के पक्स में टॉस जीतकर संजू सेमसन ने पहले गेनबाजी का फैसला किया दोनों टीमे कापी सांदार पलेंगले उनके साथ मैदान पर उतर रही थी बलेबाजी करने के लिए उतरे लकनो सुपर जैंट्स की तरब से काईली मैयर्स और केल राहूल पारी की सुराथ दोनों बलेबाजी ने कापी सांदार तरीके से की लेकिन पहला और राजस्तान रोल्स की तरफ से कापिस सांदा रहा जांपर मेडन आवर के साथ बैतरीन सुरुआत की ट्रेंट बोल्ट ने लेकिन इसके बाद दूसरे आवर की दूसरी ही गेन पर एक चोका देखने को मिला कायल मेयर्स के बल्ले से लेकिन दोस्तों ये केज था जहांपर ड्रोप जरूर हुआ था लेकिन यहांपर पहला चोका जरूर मिला इसके बाद के एल राहुल ने इसी और की आखिरी गेन पर एक सांदार कवर ड्राइव के जर्ये चोका लगाया और दोनों बलेबाजों ने इस और में एक एक चोका जड़ा लेकिन इसके बाद पांचवे और की दूसरी गेन पर ट्रेंट बोल्ट की गेन को बैतरीन तरीके से बॉंडरी लाइन के पार बेजा काईल मेयर्स ने और इस मुकाबले का पहला चखका उनके बले से देखने को मिला उन्हों एक ड्राइव के जरिये के इनको बॉंडरी लाइन के पार बेजा और फ्लेट 6 लगा इसके बाद केल राहूल ने इसी और की पांची गेन पर एक और सांदर चोका ट्रेंट बोल्ट की गेन पर लगाया इस बार भी उन्होंने कमाल का सोट केला था इसके बाद एक और सांदर केज केल राहूल का जरूर चुटा लेकिन इसके बाद आटवे और की चोती गेन पर एक और सांदार चक्का कायल मेयर्स के बल्ले से देखने को मिला उन्होंने कमाल का सौट केलते वे जैसन होल्डर की गेन को बॉन्ड रिलाइन के पार बेजा तो वहें पर इसी और में सांदार बल्ले बाजी करते हुए एक और सांदार चोका देखने को मिला केल राहूल के बल्ले से लेकिन दोस्तों इसके बाद ये जवेंदर चैल जब नौवा और डालने आये तो उनकी पहली गेन पर सांदार चका काईल मेर्स के बल्ले से देखने को मिला तो दूसरी गेन पर उन्हों ने सांदार चोका लगाया और यहाँ पर स्वीप के जरिये एक और सांदार चोका बठ करेखने को मिला लेकिन दोस्तों इसके बाद ग्यार वेंधर की चोती गेन पर जैसन होल्डर ने राज़सान रोल्स को पहली सबलता दिलाई और सांदार बले बाजी कर रहे के एल राहूल को चोस बटलर के हाथूं केज करा कर पेवलेन बेजा यहां पर संदर बले बाजी कर रहे थे के एल राहूल लेकिन 32 गेनों पर 49 रन बना कर वो पेवलेन लोटे इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आयूस बदोनी आये और आयूस बदोनी गए क्योंकि आयूस बदोनी को ट्रेंट बोल्ट ने बोल्ट करके पेवलेन बेजा इस मुकाबले में ट्रेंट बोल्ट का यह पहला विकिट था लेकिन आयूस बदोनी यहाँ पर भी कुछ खास्त न उन्होंने चोका बोटोडा तो वहीं पर इसी ओवर की पाँचवी गेन पर यह जवेंदर चेहल के एक और संदार चोका उनके बल्ले से देखने को मिला जबके दोस्तों इसी ओवर की आखिरी गेन पर उन्होंने सिंगल के साथ अपना अर्सतक पोरा कर लिया ईर और इस डीफ सिरी 50 थी लेकिन इसके बाद दिपक उड़ा बड़ा सोट केलना चाहते थे लेकिन बैतरीन केच सिमरन हेट मायर ने किया और रवी चंदरन अस्विन ने राजस्तान को एक और सपलता दिला दी यहां पर दिपक उड़ा चार गेनों पर सिर्फ दो ही रन बना पाए तो वहें पर इसके बाद चौदवे और के चौति गेन पर रवी चंदरन अस्विन की गेन पर आते ही सांदार चोके के साथ खाता खोला मार्कुस टोई lifelong ने और यहां पर स्विप रिवर स्विप के जरी चोका लगाया लेकिन इसी ओवर की पाँचवी गेन पर रवी चंदरनास्वी ने वोल्ड करके पेवलियन बेजा सांदर बलेबाची करे काईल मेयर्स को मेयर्स ने 42 के नूपर काउन रनों की सांदर पारी खेली तो वहीं पर इसके बाद दोस्तों 70 वे ओवर की सुरात वी टाइम आउट के बाद तो इस ओवर में एक चोका देखने को मिला मार्कोस टोनिस के बले से लेकिन इसके बाद 19 वे ओवर की पहली गेन पर सांदर चखे के साथ आगाच किया इस ओवर का निकोलास पूरन ने तो वहीं पर उस चखे के बाद अगली ही गेन पर उनके बले से एक और सांदर चोका फलिक के जरीए देखने को मिला फाइनलेक की तरब दो गेनों पर भी सोर में 10 रंड़ बना चुके थे जबकि इसी और की चोती गेन पर उनके बल्ले से एक और सांदार चोका देखने को मिला इस बार उन्होंने सांदार सोट खेलते वे बेकवर्ट पॉइंट की तरफ चोका बठोड़ा लेकिन दोस्तों इसके बाद 20 वे और की तीसरी गेन पर संदीप सरमा ने मार्कुस टोइनिस को संजु सेमसन के हाथ तुकेच करा कर पेवलेन बेजा यहाँ पर मार्कस टोइनिस सिर्फ 21 रन बना कर आउट वे 16 गेनों पर तो इसके बाद यहाँ पर कुर्णाल पंडे आये तो उन्होंने आते ही पहली गेन पर संदार चोका बेकवर्ट पॉइंट की तरफ लगाया यह उनका कमाल का सोड़ दा लेकिन इसके अगली गेन पर वो सिंगल लेना चाहते थे लेकिन यहाँ पर संदार थोग के चलते पर इस 155 रनों के लक्से का पिच्छा करने उतरी राजस्तान रोल्स की तरफ से पारी की सुरात करने उतरे यससवी जैसवाल तो उनके साथ ते जोस बटलर दोनों बले बाजों ने पहले आवर को संबल कर खेला तो वहीं पर दूसरे आवर की पांचवी गेन पर यससवी जैसवाल के बले से पहला चोका देखने को मिला इस मुकाबले का मिड़ोप की तरफ उन्होंने कापी सांदार सोट खेल कर एक चोका बटोरा तो वहीं पर इसके बाद दोस्तों इसी आवर की आखिरी गेन पर कमाल का सोट यससवी जैसवाल के बले से देखने को मिला और उन्होंने सांदार तरीके से गेन को 6 रनों के ले डिपोजिट किया मिड़ विकेट की तरफ केले वे सोट में उन्होंने सांदार चोका लगाया और इस आवर में राजस्तान रोल्स के लिए सो लेरन बटोरे तो वहीं पर इसके बाद फिर से एक और चोका पांचवे और की पहली गेन पर युदविर सिंग की गेन पर आया जब ये सस्वी जैसवाल ने सांदार कट सोट के जरिये एक बैतरीन चोका लगाया तो वहीं पर इसके बाद दोस्तों यहाँ पर जोस बटलर जो की कापी देर से सांथ थे लेकिन उन्होंने इसी ओवर की चोती गेन पर युदविर सिंग की गेन को बॉंडी लाइन के पार बेजा और दोस्तों ये चका डीप मीड विकिट की तरफ एक सो बारा मिटर दूर जाकर गिरा कमाल का चका था उनके बले से देखने को मिला और एक सो बारा मिटर दूर जाकर गिरी गेन लेकिन इसके बाद दोस्तों एक बार फिर जब चट्टा ओवर डालने आए आवेस खान तो उनकी पहली गेन पर ये सस्वी जैसवाल के बले से बैत रिंच चोका देखने को मिला तो में पर इसी ओवर की दूसरी गेन पर भी एक और सांदार चोका उनके बले से देखने को मिला हलांकि इस पार केच ड्रोप जरूर हुआ था नवीन उलहक से लेकिन यहाँ पर चोका जरूर मिला ये सस्वी जैसवाल को इसके बाद दोस्तों इसी ओवर की चटी गेन पर भी यहाँ पर सांदार सोट खेलते वे चोस बटलर के बले से भी एक और सांदार चोका देखने को मिला और राजस्तान रोल्स की टीम के लिए एक और सांदार ओवर आ गया लेकिन इसके बाद दोस्तों यहाँ पर 7 वे और की आखरी गेन पर सिंगल के साथ राजस्तन रोल्स ने 50 रन पूरे की तो वहीं पर 8 वे और की दूसरी गेन पर रवी विसनोई की गेन को सांधर तरिके से चोके की तरब बेजा लोंग ओप की तरब से सांधर चोका लगाया चोस बटलर ने तो इसके बाद दोस्तों 9 वा और डालने आए मिसरा की तीसरी गेन पर रिवर स्वीप के जरिये सोट थर्ड में की तरब से सांधर चोका लगाया रिवर स्वीप खेलते वे चोस बटलर ने इसके बाद दोस्तों 11 और डालने आये एक बार फिर मिसरा तो उनकी पहली गेन पर एक और संदर सोट देखने को मिला जोस बटलर के बले से और इस बार भी उन्होंने कमाल का सोट खेला इसके बाद दोस्तों यहाँ पर दोनों बले बाजों के बीच सांदार एक्रेसी रनों की पार नसीब हो चुकी थी लेकिन बारवे और की पहली गेन पर ये सस्वी जैसवाल ने मारकोश टोनिस की गेन पर कापी सांदार चखा जड़ा इस बार उन्होंने डीप मिडविकिट की तरफ गेन को बॉंड रिलाइन के पार बेजा और दर्सकों में समाहित किया गेन को वहीं लेकिन इसी और की अगली गेन यानि की बारवे और की तीसरी गेन पर वो एक सोट खेलना चाते थे लेकिन उसमें आवेस खान के कमाल के केच ने पेविलियन बेजा ये सस्वी जैसवाल को इसके बाद संजू सेमसन उत्रे लेकिन दोस्तू संजू सेमसन मिस अंडरस्टेंडिंग का सिकार बने और रन आउट होकर पेवलियन लोट के इस मुकाबले में संजू सेमसन जादा कुछ खास नहीं कर पाई और चार गेनों पर सिर्फ दो रन ही बना कर आउट हुए तो वहीं पर इसके बाद जोस बटलर और हेट मायर के उपर बड़ी जिमेदारी थी लेकिन दोस्तों इसके बाद जोदवे और की तीसरी गेन पर मारकोश टोनिस की गेन को बड़ा सुट खेलने के चकर में अपना विकेट कमा बेटे जोस बटलर भी रवी बिसनोई ने उनका बहतरीन केज किया और सबसे बड़ा विकेट यहाँ पर मिल गया लकनो सूपर जाइंट्स को जोस बटलर इस मुकाबले में 41 केनू का सामना किया और 40 रन बना कर प्यवलेन लोटे अब राजस्तान को 34 केनू पर 55 रनो की जुरुत थी तब ही दोस्तों यहाँ पर 60 और की पहली गेन पर बड़ा सोट कहलना चाते थे सिमरन हेटमायर लेकिन वो भी केल राहुल को केज थमा बेटे और आवेस खान का सिकार बने इस मुकाबले में सिमरन हेटमायर भी 5 केनू पर सिर्फ 2 ही रन बना कर चलते बने इसके बाद साइध राजस्तान रोल्स की बड़ी गलती थी कि उन्होंने खेलने के लिए पेजा यहाँ पर रियान पराको लेकिन दूसरे चोर से सेट बले बाज देवदत पडिकल ने सतरवे और की तीसरी गेन पर सांदार चोका लगाया यहाँ पर सांदार रवी बिशनोई की गेन पर तो वहीं पर इसके बाद दोस्तू 18 वे और की दूसरी गेन पर भी तब ही यहाँ पर दोस्तू 18 वे और की तीसरी गेन पर भी उनके बले से एक और सांदार चोका देखने को मिला जबकि इसी और की पाँची गेन पर भी उन्होंने कमाल की बलेवाजी करते वे एक और सांदार सोट खेला यहीं पर अब राजस्तान रोल्स की तरफ मुकाबला मुड़ता तो नजर आ रहा था जब 19 वे और की चोती गेन पर रियान प्राग ने सांदार चाका लगाया और कमाल का सोट कहलते वे उन्होंने गेन को डीप मिड विकिट की तरफ 6 रनू के लिए पेस दिया इसके बाद दोस्तों यहां पर मुकाबला थोड़ा रोमान चकाया जब 7 गेनों पर 19 रन चाये थे लेकिन तब ही यहां पर सांदार गेन बाजी करते वे नवीन उलक ने 19 वे और की आखिरी गेन डोट निकाल दी अब 6 गेनों पर 19 रन चाये थे राजस्तान रोल्स को जबकि अब स्ट्राइक पर आ चुके थे रियान पराग जोकि एक फिनिसर के तोर पर इस टीम की तरफ से खेल रहे हैं 20 वे और की सुरात राजस्तान के लिए कापी सांदार वी जो पहली गेन पर बहतरी नचोका लगाया और शाय ओप की गेन को खेलते वे रियान पराग ने लेकिन दोस्तों इसके बाद दूसरी गेन पर वो सिर्फ सिंगल ही ले पाए अब स्ट्राइक आ चुकी थी देवदत पडिकल के पास लेकिन देवदत पडिकल तीसरी गेन पर कुछ खास नहीं कर पाए और बल्ला का एज लगकर गेन विकेट कीपर के दस्तानों में चली ग कमाल का सोट जरूर कहला लेकिन यहाँ पर उतनी ही बेतरी इन फिल्डिंग रही दीपक हुड़ा की और बॉंडरी लाइन के उपर कापी सांदार केच किया दुरू जुरेल का दीपक हुड़ा ने और पेवलियन बेजा दुरू जुरेल को जो की सिर्फ एक ही गेन का सामना कर पाए और गोलिडन डग पर ही आउट हो गए ये खिलाड़ी वो था जो अगर पहले आते तो साइध मुकाबले को पलट सकते थे वहीं पर इसके बाद दोस्तों राजस्तान रोल्स के लिए जादा कुछ खास नहीं रहा आकरी दोनों गेनों पर एक एक रन बना और राज जरूरल उपर बलेबासी करते तो पासा जरूर पलट सकते थे आपको क्या लगता हमें अपनी राज कमेंट में दे और इस वेड़ो को जादा से जादा से यर जरूर करें तन्यवाद